ये पीछे भी इन्होंने खरीदी कर ली थी भार सरकार WTO की मीटिंग में माफी मांगी थी भी हम किस तरह से अधिक खरीदी कर गए हैं और इस बार भी माफी मांगें क्योंकि उनके रूल्स अधिक खरीदी करने की अजाचत नहीं देते हैं और जो BBC ने शांता कुमार कमेटी की रपोर्ट का विर्वा दिया भी जो हमें कुल हमारी पैदावार होती है जो MSP के उपर फसल खरीदी जा रही है वो केबल 6% है ये शांता कुमार की कमेटी ने रपोर्ट भी दी थी इसका मतलब है 94% हमारी जो कुल पैदावार है वो मंडी में उसकी लूट स्निश्चित हो रही है बेशक भारसरकार कारी हम अधिक खरीद रहे हैं जो भारसरकार की माने वो कहते हैं 13% खरीदी कर रहे हैं यह भी मान लें तो फिर भी 87% मंडी में लूट हो रही है अगर भारसरकार की भी माने यह अलग-अलग बाते हैं और देखिए अमेरिका ने जो WTO की नीती में अलग-अलग बॉक्स बना लिया जैसे ग्रीन बॉक्स है ठीक है एक अमबर बॉक्स है ब्लू बॉक्स है तो जो हम तीसरी दुनिया के लोग है कह लिजे हम रेड जोन में हम सबसिटी मिलती है हमें और वो अपने जो अम डॉलर सलाना एक किसान को अमेरिका दे रहा है और जो हमारी सबसिडी है वो दो सो अंठामन डॉलर की है तो यह फर्क देख ले भी कितना बड़ा गैप है तो इसलिए हमां हम समझते हैं पी WTO की नीती जो है हमें लीगल गरंटी कानून बनाने में बीच में बहुत बड़ी बादा है और इसी के साथ साथ अगर हम पंजाब की रपोर्ट देखे तो जो रंजी सेंग घुमन जी आये थे ये बादल साब ने इनका कमिशन बनाया था इन्होंने 1968 से लेकर 2078 तक जो रपोर्ट दी सी पंजाब में तो MSP पे खरीद होती है गेहू और धान की वो बोला फ सरदार घुमन जी की रपोर्ट थी लगभग बड़े पमाने पर 61,696 करोड का पंजाब के किसानों को घाटा पढ़ा ये MSP मिलने के बाद भी घाटा पढ़ा ये रंजी सेंग घुमन की रपोर्ट जो बादल सामने केमेटी बनाई थी तो जो जिदरम जा रहे हैं तो इसलि के समझे के ओपन कबड़ी होती है ओपन कबड़ी तो उसमें कुछ भी नियम कानून नहीं होते वेट जो मरजी लड़े एक होती है अंडर 19 की कबड़ी एक होती सिक्टन की किमेटी उसमें वेट भी होता है एज उमर भी होती है तो जितनी एज का इदर का आदमी जितनी वे तो हमारा किसान तो बहुत गरीब है खुली मंडी का जो कंसेप्ट है जो डवलू टियो नीती के तैट खुली मंडी का कंसेप्ट भारत ने माल लिया वो कभी भी भारत के लिए उचित नहीं होगा अब देखे पंजाब का देखिए यहां आलू खुली मंडी में बिखते हैं उसका कोई रेट नीचे मर्जी होती है दो पैसे मिल जाते मर्जी होती है नहीं मिलते पर जो बजार से खरीदते लोग है उनको दाम अधिक देना ही पड़ता है तो जो बात ये कर रहे हैं अगर MSP लीगल गरंटी कानून बना दिया गया तो बजार में महंगाई हो जाएग मैं इस सहमत नहीं आप देखे पंजाब में देखे जो मूंग का रेट था 85 रुपए प्रती कीलो था तो हमने जो पंजाब में मूंग बेची है वो 30-35 रुपए में बिकी पर पंजाब के खबतकार को ये मूंग 120-500 रुपए में मिलती है आप देखे दुकान से जाके 22-29 रुपए बजार से खुली ग्यों ले सकते हैं तो जहां सरकार MSP दे रही है वहां बजार की कीमते नियंतर में हैं जो हम कहना चाहते हैं लेकिन सरकार उल्ट बोल रही है तो जो आज का सैमीनार ये पूरी तरह स्पस्ट कर रहा है भार सरकार ने जब तक भार सरकार WTO की निती से खेती को बाहर नहीं करेगी तब तक देश के किसान को इनसाफ नहीं मिल पाएगा जो हम समझते हैं तो एक तो ये वारता आपसे करनी थी दूसरी बात हम कल प्रित पाल सिंग के पास मिलने के लिए गए थे पीजी आई में तो हमारे बलदेव सिंग सिर्सा की डूटी लगी थी बहुत मेहनत की उन्होंने इन्होंने रिट डाली कोई भी सरकार ने हमारी सुनी नी जब हाई कोट का वहां निर्देश गिया भी इसको ट्रांसपर गड़ तब वो गए और इतने डरे हुए थे उनके घर परवार के आदमी जब सिर्सा साथ लाइब होके बात बोलते थे तो वहां के पुल्स करमी धमकी देते से उनके परवार को भी इनको लाइब होने से रोकिए आपके लड़के की लाइब चले जाएगी परचा हो जाग उनकी मैं देख रहा हूं जो लेफ्ट लेग है वो पूरी तरह प्लस्तर है तोड़ी गई है तो यहां दाड़ी के बीच बहुत सा दाग है तो मुझे सिर्सा जी ने बताया इसके गले में कुछ डाल कर खीचते रहें ठीक है या तो रसा डाला होगा रसी डाली जो भी होग तो इस तरह से भी बोल उसकी आवाज बहुत कम निकलती है लेकिन अब स्थिर है उनका स्वास्त जो हमने पता तो यह बरबरता पूर्ण जो कायरता पूर्ण कारवई जो किसानों के उपर केंदर सरकार ने की है खर्याना सरकार ने की है यह पूरा देश और दुनिया देख उसारी थी या सिंगु पर उसारी थी या गाजी पूर पर तब क्या आपकी सोच थी अब आप वो बाडर खोल दिये दिल्ली के जो दिल्ली के बाडर है यहां के नहीं तो अब आपकी क्या सोचा उसके बारे में कुछ बोले मानिये प्रतान मंत्री जी तब क्या निरने था आप क्या आप तब उचित थें या अब उचित थें आप कन्फ्यूजिंग में हैं तो हम तो कहते हैं और आज पंजाब हरयाना में बहुत सारी जगों में इंटरनेट की सवाइब बहाल कर दीगें अच्छी बात है हम कहते हैं बातचीत से पहले सभी चीजे समान ने करिए हम तो केदे स्वायम प्रधान मंत्री जी आगे हैं जिनों ने ये कारवाई की है किसानों के उपर बलका परयोग किया उन सभी अधिकारियों को किटहरे में लेके आए ठीक है तब सुनिच्चित होगा भारत का लोकतंतर जिंदा है तो मैं मैंने इतनी अपनी बात रखनी थी आज जो डवलूटी किन्वेंशन है इसका जो मुख देशे था जो अपने कसान है उन्हें वारे पूरी जानकारी मिले तांके जड़ा कदों में को पत्तरकार पोच्छता होगा जवाब दे सकन और रेदे वचे एस अनूं सिखन मिलेया कि डवलूटी देज दोर यह नितिय है और एस करके डिसाड़ी मस्पी जड़िया सरकार देन तो समय था वदेच एवी गाले काई सीगी कि जदो वाजपाई ने परमानू जड़ा तमाका कीता सीगा एक्सपेरिमेंट कीता सीगा उदो पड़िया संक्षना लगियां आज वी इस देश्दे प्रदान मंतरी नों आज भी ड्यूट दो अपने शर्टा दियां मन वह और जडियां संक्षना लग दियाने पार तजिड़ावा आपने आपके दरबर देशा अपना हर चीज़ पैरा कर सकते हां हर शोटी ने शोटी शोटी जीना के जारा कर सकते हैं और मेरी बेंती आज देप्रदान मंतरी न या आज तक सरकार ने दर्जनी किती वह दे बारे जड़ावा साधी सरकार नो चतामनी या कि ओ एरे पर जल्दी जल्दी कारवाई करें नीदे दुमे फोर्म जड़ी मीटिंग करके जड़ावा ओधे अगला प्रोग्राम जड़ावा वो कोष्ट किता जा हुआ यह निया मेर ले जाने हैं उन्हों मुखरा के जब आजबाई थे कर्मेंचन रूपी लोकानों दिस्टे नीतियां वारे कल नूं सारे देश देश देवेच डबल जूटी ओदे जड़े पुतले साड़े जानगे सारे शेरां देवेच इसी पिंड़ां तक सनिहां देता के हर पिंड़े डबल जूटी हो दियां नीतियां दे खलाफ जड़ा होदा हमला अपनी खेती होते हैं अपने सारे प्रमंते होना ओदा रोस पर गट कर ली सारे देश में पुतले साड़े जानगे ते सम तो बड़ा पुतला जड़ा है थे शंबू और खनौरी विखे त्योकत पुतला जि कि साड़े समाज नों निगलनों साड़े आर्टतानों निगलनों वालियां जड़ियां नीतियां ओदा ड़तमा अमरोद कर गिया और सारे समाज दे वरकांतों असी परमेस जोग दी अबीद भी करते हैं तनवा जी आगर नाम सेंग जी छोड़े ना गाल का लड़ेंगे संबू बाडरते थे खनौरी बाडरते थे पूरे पार्त दे वेचे जड़ा किसान तक सद्द कीता है और सारे पत्रकार दोस्तों तुसी जान देओ वो सारी नीतियां जेडियां डबल जू टियो दियां उधे खलाफ जेड़े कसान संगर्स लड़ रहे हैं उधे तहता जेड़ा सेमिनार कराया गया उधे तो बहुत बटी एक जेड़ी है वो डॉक्टर सहवान जेड़े अर्थसास्त्री भी अबू ताबू देवेचे सत्तर हजार बंदा जेड़ा ओ एदा डबल जू टियो दा ब्रोध कर्ण देले ही ओथे जा रहे है ते जेड़े कंट्रियां देवेचे ए पूरी तरह लागू होई ओथे दस्याज में पन देर सावना की पचासी हियार डालर उनानू सबसीटी दिती जा रहे है ताब भी ओथे जेड़ा एगरी कल्चर है और डिवेलप नहीं हो रहे है तो पार्त वेचे 298 जेड़ी है ओ दिती जारी सबसीटी ते एथे छोटा कसान है तो ए चीज़ां जेड़ी है ये मारू नीती दे नाड जो अर्थ ववास्ता इते विगड़ेगी ओ एह हो जे हलात होंगे पहले तेन करोड रोक जेड़ा दुनिया देवेचे पोखमरी नाड दाशकार हो रहे हो कल्ले पार्त वेचे भी एस तो दुगने जेड़े या और नाले टैम देवेच हो जणग पर उदे जदो खरीदा उनों खरीदा उदी कीमत के वारी आप जी ने देखिया कि ओदो सोर भी एकिलो तक भी हुंदी है उदे टे एमस भी नहीं ए लोकां दे बेचे के बैम परमजेडा पर पे जया जा रहा सरकार जेड़ी अपनी ए दोरी नीती है उनों बापस लागे पार्त दे कसानानों तो एतो दी पार्जानों बिचावना जेड़ा उस सरकार दा काम है तानवाजी जैस्वेंदर सेंग दी लोंगोवा दिखो जी में में तो पहला सारे प्रामाने गटेल दे बिच जान करी दिती के डबल जू टियो असल दे बिच साड़ी ए शंगार दे नाल कि में आज उड़ी होते विशेश चर्चा दे ता और ते अज बुद्धी जीवियां ने चानना करके साफ किता है गा ये डबल जू टियो असल साड़ीयां मंगा दे विच मुख ता और ते डिकत खड़ी कर रहे हैं जीदे करके साड़े देश्दियां सरकारां उन कट हों पुल्जू टियो दी जिते खेतिवड़ी सेक्टर दे हुथे मार तै है जेह पांसंगा अर्शनु वडरा करके साणालक करने सारे सांड़े को ऑड़नूब कर लई जिते असी समुच्चे देश वासियां नो अपील कर देयां कि काल नो तुसी सारे कठे होगे अपने अपने शहरां दे विच अपने पिंडां दे विच एस देश नो मारू निती दा ब्रोध करिये कि पार्त डबल जू टी ओ दिया नितियां जो बार आवे एक दूजी असी जेडे दोहे ए वाडरां दे कसान वड़ी गिंती वेठे है साड़े तैन बजे दा समाता है किता है साड़े तैन बजे बड़े पुतले बना के साड़न दा फैसला किता है ते नाल दी नाल एस गल नो समझन दी कोशच किती है आज दे समीनर दे विचों भी साड़े दे किसान जेड़े हर रोज वडीगंती खुद कुशियां कर दे हैं वो खुद कुशियां दी जुम्मेबार के डवल जू टीओ है किसान जेड़े उना दे पड़े लिखे बच्चे जे ऐस्तर तीदो शाट के बदेशा लई जा रहे ने बेर रजगारी बदा उन दे विच डवल जू टीओ जुम्मेबार है क्योंके डवल जू टीओ दिया नीतियां उनसार वडीगंती नू खेती वड़ी दे विचो कड के थोड़े कराणया दे हाथ दे विच कार पो रेड़ खेती दा माडल है जेड़ा ओह लगू करना जांदे है असी एक आल समझन दे विच काम जब के पारदे लोक लड़ रहे हैं इनू होर मशाल करनवास्ते समुच्चे पारतियानू वदेश्चांदे विच बेठे साड़े पाई चारिनूसी सब्दा देन्या पी ना दोलनानू तकड़ा करो ए लड़ाई बहुत बढ़ियां थाकता दे वरुद देश व्यापी नी पू किसान खेती कर रहे हैं तो यॉर्प फिर भी टिकने रहा जॉर्प में खेती बेस एग्रो इंडस्ट्री भी है इसके बाद यॉर्प के जैसे फरांस के किसानों ने जब अपनी राजधनी को घेरा तो उन्होंने बोला भी जो बाहर से आप फल मगा रहे हैं सबजियां मगा कर रहे हैं वो हमारे स्टोरों से नहीं खरी दी जा रही है अब बाहर से मगाने वाले को सबस्टाइट कर रहे हैं तो जो यह आज का मॉडल है जो डबलू टियो की दिशा नर्देश के उपर भार सरकार ला रही है पूरी तरह यॉर्प में अपने आप से फेल हो चुका और इसलिए हम कहते हैं भारत डबलू टियो से बाहर आ जाए